आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स थोड़ा कीमती समय निकाल कर जरूर पढ़ें. नमबर एक अगर आप रोजाना कच्चा प्याज खाते हैं, तो आपको कैंसर कभी नहीं हो शकता है. नमबर दो सोने से पहले एक टुकड़ा गुड़ को गर्म पानी के साथ खाने से पत्री जल्दी तोटकर यूरीन के रास्ते निकल जाती है. नमबर तीन यदि पूरे दिन में दो बार दही का सेवन करते हैं, तो व्यक्ति के दिल की धड़कन सामान बनी रहती है. नमबर चार नेवो के छिलके के पाउडर में नमक मिला कर ब्रस करने से दातों का पीलापन दोर होता है. नमबर पाच अगर आपको चक्कर आता है तो आप मुनक्का का सेवन करें. नमबर चै मुल्तानी मिट्टी में दही मिला कर चेहरे पर लगाने से धोप से हुआ कालापन मिंटों में खत्म होता है. नमबर साथ सिंघाडा शरीर में होने वाले दर्द और सूजन को ठीक करता है. नमबर आठ जो औरते बुढ़ी नजर आने लगे वो अनार के रस में दही सामिल करके पी लिया करें. जवान नजर आने लगेंगी. नमबर नौ अगर आपको कबज की समस्या रहती हैं, तो नारियल की एक बड़े टुकड़े को खा कर सो जाएं. इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो पेट साफ कर देता है. नमबर दस तामबे की बरतन में कभी भी घी ना रखें. नमबर इग्यारा अगर आपका पेट साफ नहीं रहता है, तो आपको कच्छी गाजर खानी चाहिए. नमबर बारा आप अगर सुभा उठते ही खाली पेट चाई पीते हैं, तो शरीर में कैफीन की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे नीदना आने की समस्या हो जाती है. और तनाओ भी बढ़ जाता है, नमबर तेरा रात को सोने से पहले आधा चम्मच, सूखा धनिया थोड़े से पानी में भीगो दे, और सुभा उठकर इस पानी को छान कर पी ले, इससे पीरियड से जुड़ी सारी समस्या दूर होती है, और पेट कबजी की समस्या भी दूर होती है. नमबर 14, चावल को भून कर उन्हे रात भर पानी में भीगो कर रखे, सुभा चावल को छान कर उस पानी को पीने से सभी प्रिकार के कीड़े पेट से खत्म हो जाते हैं. नमबर 15, बासी रोटी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में शहायक होती है. नमबर 16, चहरे पर डाग धब्बे और जुर्या होतो, थोड़ी से बेशन में थोड़ी सी मलाई और दो चमच नीबू कारस डाल कर अच्छे से मिला ले. अब इस मिस्रड को आधे घंटे के लिए चहरे पर लगा कर रखें, फिर इसे अच्छे से धो ले. इस घरे लोब पाए से चहरे की खुशकी दूर होती है, जुर्या साफ होती है और चहरे पर चमक आती है. नमबर शत्रा खाना खाने के बाद तुरंत लेटने से मुटापा बरता है. नमबर अठारा जो लोग मुटापे का सिकार रहते हैं और उनकी टांगों में खिचाव रहता है, वह चावल बिलकुल भी ना खाए. नमबर उन्नीस दोध के साथ अंजीर खाने से शारीरी कमजोरी दूर होती है. नमबर बीस एक गिलास पानी में एक बड़ा चम्मच जीरा रात भर भीगो कर रखें, सुभा इसे उबालें और चाई की तरह पिएं. इसके रूजाना सेवन से सरीर से फाल्तो चर्वी निकल जाती है. इसे पीने के बाद एक घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है. नमबर इकीस नारियल पानी में बिटामिन E की अच्छी मात्रा होती है. इसे रोज पीने से बाल मजबूत होता है. नमबर बाईस चहरे पर फुनसी होतो बर्फ का टुकड़ा मल ले. नमबर तेज नारियल पानी पीने से यादास्त बहुत तेज होती है. नमबर चौबिस खासी से तुरंत रहत पाने के लिए आवला भून कर खाएं. नमबर पथीज अगर आपको ठकावट महशूश होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खाल ले. ये आपकी एनरजी को बढ़ाएगा. नमबर चौबिस चने की दाल बाल और तुचा के लिए बहुत ही फायदे मंद होती है. नमबर सत्ताईस मूली खाने से हाई ब्लड प्रेसर की समस्या को दूर करती है. नमबर अठाईस एक छोटे सी गिलास में एक गिलास इमली का जूस पीने से सूगर लेबल कंट्रोल में रहता है. नमबर उनतीस हर रोज सुभा साम सौफ खाने से आखो की रोजनी बढ़ती है. नमबर तीस सफेद प्याज के रस में छीनी मिला कर पीने से एसे डिटी की समस्या दूर होती है. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही. आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें. चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नुटिफिकेशन को आल पर सिट कर लें. ताकि आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलें. हमेशा खुश रहें, हमेशा स्वस्त रहें. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया.